सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंटरगर्द प्रमाने तो जितने डागुमेंट आप दें, सब पर वो स्टेंट लगाईए और PIO आप बीच में अपना इनिशन या हस्तार चक्र प्रमाने तीसरा यदि आपके और्गनाइजेशन में किसी प्रकार की समग्री का समवेश है, जैसे को देमार संसा है, देमार संसा है, समग्री हो सकती है, फिचरीज डिपार्टमेंट में मचली को किला जाने वाला खाना हो सकता, जेल है, तो जेल में जो बंजियों को खाना किला जाता है, तो भारत के नागरिक को ये अधिकार है कि उसका निर्धारिक में देकर बिना कारा या प्रियोजन बताए उस सामगरी का प्रमानित नमूना भी ले सकता सुचना यदि कंप्यूटर में है तो दो प्रकार से प्रत की जा सकती है हार्ड कोपी या सॉफ्ट कोपी हार्ड कोपी के मतलब ट्रिट आउट सॉफ्ट कोपी में यहां कई लिखे हैं लेकिन अभी पुत्तर प्रदेश सुचना का अधिकार निमवली 2015 के नियम 5 में दो चीज लिखे सकता मूल के बारे में आगे के लिखे हैं अब हम सीधे आवेजन के निश्चारण की प्रत्रिया बाराद हैं यह प्रत्रिया डिस्क्रस करने के पहले कुछ दो तीन बाते हां से कहना चाहूँगा हमारे हैं जितने भी अधिनियम है अभी रुक्य महीं जितने भी लॉग है सबका एक दर्शन है एक फिलोसोपी प्रते की जो आप पढ़ेंगे तो पता लगेगी अभी हम RTI पढ़ रहे हैं इसकी फिलोसोफी क्या है इसकी फिलोसोफी हम दो स्टेट्मेंट में आपे सांद इसकी फिलोसोफी हमें बताती है maximum disclosure and minimum exemption और दूसरे statement ये कहती है disclosure is the rule and exemption is the exception में हिंदी में कहता हूँ जो पहला statement हमने कहा है maximum disclosure अधिक से अधिक प्रकट किया जाना है और कम से कम चिपाया जाना है minimum exemption consistent with constitutional business और जो चिपाया जाना है वह भी सम्मेधानिक प्राविधानों के अनुभूः अधिक से अधिक प्रकट किया जाना है अधिक से अधिक से अधिक बताना है और कम से कम चिपाना है और जो चिपाना है वह भी सम्मेधानिक प्राविधानों के अनुभूः और जो second statement हमने कहा disclosure is the rule सुचना का प्रकटी करण ही मियम है प्रकट किया जाना ही मियम है और च्छिपाया जाना अपवाद है तो अपवाद का प्रयोग अपवाद परिस्थियों में ही होना चाहिए तो इस philosophy के आधार पर मैं यह कह सकता हूं कि जन सुचना अधिकारी का प्रथम और प्रमुख दाईत है सुचना उपलब्द कराना अधिनियम मुख्य रूप से सुचना उपलब्द कराने के लिए और केवल अपवाद परिस्थियों में ही सुचना देने से मना किया जाएगा वह भी विधिक प्राविधानों के रुशा है अब हम देखें निसारद की फ्रकृत्रिया का ये प्रतेग समय हमें स्मरण रहना चाहिए कि मैं जन्सुचना दिकारी हूं जन्सुचना दिकारी के रूप में मेरा प्रतम और प्रमुख दाईत है सुचना उपलब्द कराना ना देने का बहाना ढूड़ना ये मेरा दाइत नहीं है। आगे चलिए। इस प्रक्रिया को हमने चार चरणों में बाटा है। इस सार्म की प्रक्रिया को प्रतं चरण में हम देखेंगे आवेदन का प्रारंभी परिच्छा और उसकी पावती कैसे की जाएगी। अब पावती दिना दिवार हो चुका। दिसम्बर 2017 के बाद। आवेदन का विस्ति परिच्छा शुर्टी की गणना देखेंगे अगर कहीं पे मात्रा चोटी हूँ की बडी हूँ बन जाए। अब शरीथे वाले शाह की जगे शट्कॉन वाला शाह बन जाए तो इसको इग्नोर कर दीजेगा। हिंदी फॉंट जब हम प्रियोग करके हैं तो अलग-अलग सिस्टम पर कभी-कभी आयता हो जाता है। तो उसको इग्नोर कर दीजेगा। जो हम बोलेगे सही। तो शुर्विदी गंगा। और अन्तिन चरण में आवेदन का निस्तारण। तो ये चार सरों निके। नेक्स्ट। अधिनियम में जन सुचना दिखारी को एक बहुत महत्रपून दायत रियर्वी दिया गया है। कि यदि आवेदत किसी कारण से लिखित आवेदत तयार नहीं कर पाता है। कारण कहीं हो सकते हैं, काम पड़ा लिखा है, नहीं पड़ा लिखा है या बहुत से लोग एप्लिकेशन लिखी नहीं पाते हैं और सुरियोशन होने कि भाद भी लिखाएंगे तो हमारे ही आधिनियम कहता है जन्सुचना लिकारी कुल्सी सहाइटा भी करेंगे तो क्योंकि ये दाई तो है इसमें नेमा वली में प्रारूप 2 डिजाइन कर दिया गया है ये एप्लिकेशन फ़र्म है यदि नागरिक आप से सहायता चाहते हैं एप्लिकेशन बनवाने में तो आप उन्हें प्रारूप 2 प्रियोग करने के लिए प्रेरित करिए प्रारूप 2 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 उसको आप देखते चलेंगे टिंप करते चलेंगे तो आगे असानी रही जब आप रेजि़न करेंगे जब आप रीगन करेंगे यदि आवेदक प्रारूप पर एप्लिकेशन आवेदक नहीं करता तो इस आधार पर आवेदन का निरस्ति करण नहीं होगा आपने टेक्टिकल ग्रांट्ट पर मेर्ष कर दिया कि आपने प्राण बेरुप बनी दिया, रेजेक्टिड नो नागरिद चाहे तो साधे कागस पर आवेदन कर सकता है उसकी मरदी यह साधे कागस पर खोल दीजे इसको हो सकता है दिन अगला वाल, इसको बैक कडिए है, साधे काघवत पार आगो देगे ये चीज दिए हमें मिलनी चाहिए तो आप साधे काघवत का ठुभे जिए यह विवरन होना चाहिए आगे तक का नाम पिता यह पति का नाम यह क्यों है हम अभी आगे देखेंगे पिता यौपति के नाम क्यों लिखा अभी हम देखेंगे Ruby4 का फूरा पता जमा किये गये शुल्त अथवा कि वो चाहते क्या है संपर्ट फोन या मुबाइल नंबर ये ऑप्शनल है वो और वो देना भी चाहते हो तो दे ले एक प्रशन अक्सर आता है कि आप अंसाइंड अप्लिकेशन आ गई बिना हस्ताक्षर के आवेदन पत्र आगे हैं क्या करें हमने विल्टू क्लियर आपको क्या तो आवेदन पत्र आज़ी है वो मैं जानी और आपके बोल जाथ करेंगे आवेदन का जो आवेदन पत्र दिया है कि वह साध्य आगेज पर ये तो पूंट्या आपको जो इसादें पर दिए विवरान का क्राम कुछ भी हो सकता है, आप मैं ये तीन नमर वारा एक नमर में लिख दिया, ऐस नहीं, क्राम कुछ भी हो सकता है, और जैसा मैंने पहले कहा, जो अदिनियम का दर्शन हमने देखा, फिलोसफी ओदा है, और हमने समझ दिया कि जन सुचना अधिकारी का प्रत् दूर कर दें और उसको सुचना प्रदान करने करते है, पीता या पति का नम हमने क्यों पूछा? आधिनियम के नहीं कहा कि पूछिए, आधिनियम की धारा छ्येद हो में कहा गया, कि हमें जो अधिकार है पूछने का उत्क्वित दो बात है, ये आपका नाम क्या है, और प्रियोजन बताओ, नतिंग यह अधिकार दिया ही नहीं अधिकिन, केवाद दो बाते, फिर हमने क्यों लिखिया यहां पर, देखिए इंडिकेटिव है, इस पर आपको बहुत इंसिस्ट नहीं करना, कि हमने इसली लिखा है, कि भारत ग्राम प्रधान देखता है, अभी भी, असली भारत तो गाउं में रहता है, यह सबना, रूरल इंडिया is the real इंडिया, आप सहमत है इससे, यह सबना, अभी हम जब भी, यहां कभी से भी शेहर में रह रहे हों, दो जेनरेशन से तीन जेनरेशन से, लेकिन अंध में गाउं ही बिलेगा, बिना गाउं का भारत में क अब वारत अगर छोड़ दें, मुझे तो नहीं लगता कि भारत के अधिगांश गाउं में हाउस नंबर नंबर होता ही है, आप गाउं होता है, अब ही होता ही है, जो है यह निए, आप चिठी लिखते हैं, आप नाम लिखते हैं, श्री शुगला, यह और ग्राम हम यह यह जनबर यह चिठी चली जाती है, कोई हाउस नंबर निए, अधे उधन, आप मान लिए किसी गाउं में राम खिलावन नाम के पांच वक्ती रहते हैं, इसके पिताजी का नाम चाहिए, ताकि हम उसी राम खिलावन तक पहुंचें, जिसने हमें आवेदन किया था, तो हमने पते के रूप में ये पुछा है, इस पर बहुत इंसििस्ट नहीं करना आपको, पते कर रूप में पूछा है, यदि पूरा पता दिया है, जिसमें पत्राचार हो सकता है, हाउस नंबर अगरा दिये है, ते डोन्ट आसी, कि मुछा हमने तो किवल पते कर रूप में नाम और पत्रा 4 का फुल्ड पता होना चाहिए, यह में बात ने हैं कि आवेदक से संपर्थ किया JOE सकता है। आवेदन के साथ, अब जरह इसको धांस देखिए, आवेदन के साथ 10 रुपए की धनराशी, नकद, अभी नकद पर कोई punctuation मार्ग नहीं है, कोई कौमा वालगा, कुछ नहीं है, तो यहां रुकना नहीं हो जागी, जब punctuation मार्गा रहे हैं, तब तो रुपए की धनराशी, न नकद जमा करने की रसीद, अब यहां स्लेश है, नियमा वली ने क्या कहा, नकद पर के तो रुपए ही नहीं, उन्होंने कहा, नकद जमा करने की रसीद, तो हमको क्या चाहिए, आपको नकद चाहिए की रसीद चाहिए, एक नियमा वली की नियम करूँ साथ, यह नियम अग्राव बेंकर चेक अट्वा पोस्टल अडर सेलें नोगा अब आफ निसे में लोगा इसाम होतों तो इनकात रुपाई नगट नप्ठी कर देता है उसमें अटेज्च कर देता है उसका नंबर लिग देता है उसकी छाय को परजी लगा देता है नगट अब क्या करें आप आप तो करें रसीन आप यहां पर सवायता करने के दाइट तो किसका है अधिनिया में किसको दिया तो अगर नकत आ जाता है तो उसको रिजेक्टमन पर दियेगा आप पहले उसको अगर बाई हैंड लेके आता तो उसको समझा दीजे कि वहाइसा हुआ हमारे कैशियर है देट या नकट प्राप्ट करने के लिए जो भी यो रस्ता हो वहां 10 रुपए नकट जमा करा कर रसीद प्राप्ट करके एप्लीकेशन के साथ रसीद दगा दीजे इतना काम उसके विजाब ते हमें करना पर जाए है बीपील शेई के आवेजिकों से कोई शुल्ट नहीं लिया जाएगा यहां एक ब्रह्म रहता कई कुछी कि आप जो आवेजन शुल्ट के 10 रुपए वो नहीं लेंगे लेकिन सुचना का मूल लेजा हो सौपन्द्य मागजा दोसर रुपए वो तो नहीं लेंगे आधिनियम कहता है कि नहीं आधिनियम की धारा साथ पांच के परंतु में स्पस्ट लिखा है प्रवाइजों आप सेक्शन सेवन पाइप स्पस्ट रुप से लिख दिया गया है कि बीतियल शुनी के आवेज्ट्यों से किसी प्रकार का कोई शुल्ख नहीं लिया जाएगा यह संसंद का आदेश है जो अधिनियम की दारा साथ पांच के परंतु मत्संक्या आपके इसने नियमा वली में दिया है मन्या गुल्ला कोई दिया है उसने मत्संक्या ट्रेंजरी का मत् दिया है कि मिल् mają होगे बश्यग के मिल्च में मत् देया हुआ है उसके आप तर बश्यूं क forgiveness का कूल करमान होना चाहिए और आपको लगता कि अबर्यॉक्त तो उसे एलाब कर दिए नेक्स्ट आगे चलिए नाम पता वह आवेदन शुल्क या तो आवेदन शुल्क होगा या भी के लिके प्रमान पत्र होगा सहित प्राफ्त आवेदन को जन्दूशना दिखाई प्रारू तीन पर बनाएगा रिजिस्टर पर अंकित करेगा ये प्रारू तीन तरह को यह दिखिए आपको जो अत्री मुखण को देखिए पेज नमबर दस को लिए है है माई दीजिया आपको आपको माई कांदर भी साथ देखिए आपको जाना चाहता हूं उस्तों वकीर को दाना के तो सुचना आपको वकीर को देनी है तिखिए आधिनियन की घारा तीन मुझे कहा है अधिनियम में यह अधिकार भारत के नागरिग को दिया है हमारा जो भी प्रफॉशन है या अगर हम सेवा में जो भी बदनाम को कुछ भी हम पहले भारत के नागरिग हैं अधिकार भारत के नागरिग को दिया गया है जो एड्वोकेट का प्रफॉशन है क्या वो एड्वोकेट भारत के नागरिग है की नागरिग है तो उसकी इलिजिबिल्टी पूरी होगी है अब आधिनियम ने यह कहा कि प्रयोजन तो नहीं पूझने नहीं है। वो तो उस ने बदा दिया आपको प्रयोजन कि मैं एपने प्लेट के नहीं मांग रहा था। बल्कि हमें तो पूझने का अधिकार ही नहीं था कि आप Er्ग क्यों मांग रहे था। तो जो अधिकार मेरा है ही निगर देखिए आप किवल ये देखिए कि जो सूचना मागी गई है आदिनियम के अनुसार दे है अत्वा नहीं वह इतना देखिए जहां मेरा दुर्दिक्शन देखिए परियोजन पूछने के जब अधिकार ही नहीं मुझे तो वो तो अपने आ उसने जो पता दिया है उस पत्य पर आप कुछ न देखिए आउंगी चेकर शांक हो गई है इसमें एक पॉइंट और चोड़ देता हूं जब से श्री मेतानी जे ने इस पुर्वोधन का प्रड़म किया है उन्हें लगाता है नागरिक शब्द का ही प्रयोंकिया है यह प्रड़ आ सकते हैं या आए होंगे कि किसी ने किसी कंपणी के लेटर हैट पे कोई सुचना मांगी और नीचे उसने लिग दिया सचिव फलानी कंपणी या फलाना और्गनाइडेशन तो आपके विचार से यह सुचना बेर है उनको या नहीं किया करते हैं इस तरह के प्र प्रातना पत्र आया और नीचे कोई नाम ने लिखा कि वह बदनाम लिखा और व्लेशन का एड़िस लिखा हो तो इस प्रगार के ब्रातना पत्र को यह मानना जाएगा कि यह भारत के नागरित के द्वारा नहीं दिया गया कि दूसरी स्कृतिर हो सकती है कि उसी लेटर है और नेटेशन के सारी सुचनाय मांगी है और नीचे एक नाम लिखा हुआ है X, Y, Z और उनका पदनाम और पता लिखा हुआ है तब हम यह मानेंगे कि जो X, Y, Z हैं वह सुचना अपने लिए मांग रहे हैं और जो उनका लेटर रहे है जो एक्डरस लिखा है यह उनका पता है तब आप इस आवेदर को अस्युकार ना करें यह प्रश्ट कई बार पूछा रहता अधिवक्ता का जो प्रिष्टें होगी है अगर अधिवक्ता के दोबर अपना नाम लिखा गया है तो आप सुचना दे दीजे उनका तो चैंबर नंबर उसको पता माल लिजे अब वो प्रादिकत प्रतनी दिखे रूप में मांग रहे हैं तो आप यह नहीं मालेंगे कि आप एक्स के अधिवक्ता के रूप में मांग रहे हैं जरह एकमेट बैक कर लिए दुबारा आजे, बैक कर लिए हमने कहा नाम पता वा आवेदन शुल्क अथवा बीतियल प्रमानुपत्र सहीत आवेदन को जन सुचना निकारी प्रारूप तीन पर बनाएगा रिजिस्टर पर अंकित करेगा अब प्रारूप की खुलिए लिए ज यदि आपके करेले में प्रारूप तीम कर इसन नहीं बनाया है तो तो कृप्य आ इसे बनुआते हैं प्रारूप तीन का मैं महात तुणा सहार समझा दूँ, प्रैटिकल अस्पेक्ट जो प्रारूप तीन का है पहुना यह देखा गया है कि जनसुष्ण अदिकारी मेरे कारेले में आयोग में आते हैं और उन पर धन्ड लग चुका होता है फिर वो कहते हैं कि साथ मेरे पूरा अदिकारी के समय ये प्रातना पतर आया था और मुझे इस प्रात्ना पत्र की कोई जानकारी कभी हुई ही नहीं कि मेरे कारे है